चिं, चिंटू आज मैं तुझसे लास्ट बार मिलने आई हूँ। आज के बाद मैं तुझसे मिलने नहीं आऊँगी।
क्यों मेरी जान, ऐसा क्या कर दिया मैंने?
कुछ किया ही तो नहीं। कुछ किया होता ये गधे को लेकर इधर उधर ना घूमता रहता। मुझे नहीं लगता तू बाइक ले पाएगा। तेरी किस्मत में ये गधा ही है शायद।
ऐसी बात नहीं है मेरी जान, वो मैं जल्दी ही बाइक ले लूँगा।
कद्दू ले लेगा तू बाइक, कहाँ से लाएगा तू पैसा? तू, तू तो नल्ला है।
मेरी पायल, तू देख मैं अब कैसे बाइक लेता हूँ। मैं अब बाइक लेकर रहूँगा, आज ही बाइक लेता हूँ।
अरे सुनाई नहीं दे रहा, देखो दरवाजे पर कौन आया है।
हाँ ठीक है, देखता हूँ। आलोक निरंजन। हाँ क्या चाहिए? यहाँ कुछ नहीं मिलेगा, आगे चलते रहो। आलोक निरंजन, मैं हूँ गधा बाबा। <laughs> गधा बाबा, तेरा भला करने आया हूँ बच्चा। जिंदगी से तू परेशान है। हाँ बाबा। हालात तेरे खराब हैं। हाँ बाबा। शनि तुझ पर भारी है, लेकिन बीबी तेरी उससे भी भारी है। <laughs> हाँ बाबा हाँ। पड़ोस वाली से तुझे प्यार है। धीरे बोलो बाबा। इसीलिए कभी कभी पड़ती तुझे मार है। हाँ बाबा हाँ। रातों को तू रोता है। हाँ बाबा हाँ। दिन में तू कपड़े धोता है। हाँ बाबा हाँ। बेटा तेरा नालायक है। हाँ बाबा हाँ। बीबी तेरी खलनायक है। हाँ बाबा हाँ, आप मेरी परेशानी दूर करो बाबा, मुझे मुक्ति दिलाओ बाबा। अंदर पधारो, पधारो बाबा। ये गधे का क्या करूं, इसको भी अंदर ले चलूं? हाँ हाँ हाँ, क्यों नहीं बाबा, ये भी कोई पूछने की बात है। जो बाबा इतने बड़े महान हैं, उनका गधा कितना महान होगा, कितना महान होगा। ये कोई मामूली गधा नहीं है। लेकिन लेकिन क्या बच्चा? मुझे इससे एक लात खाने का मन कर रहा है। लात खानी है बाबा, आज्ञा दे बाबा, आज्ञा दे। एक क्या दो लात खा ले, लात खाने की तो तुझे आदत है बच्चा। धन्य हो गया, मेरा जीवन सफल हो गया बाबा। ए, ए लात मार, लात मार, लात मार, लात मार, मार।
आई, मजा आ गया, मजा आ गया, मजा आ गया। पधारो बाबा, अंदर पधारो, पधारो बाबा, अंदर पधारो।
हाँ? अरे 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 अरे, ये गधे और भिखारी को लेकर कहाँ चले? हाँ?
घोर अपमान है। क्षमा करें बाबा, क्षमा करें। तू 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 हट। ये बहुत बड़े बाबा हैं, बहुत बड़े बाबा, गधा बाबा, ये सब जानते हैं। बोलो गधा बाबा की जय।
हाँ गधा बाबा?
हाँ मैं हूँ गधा बाबा, गधा बाबा। सुंदर और सुशील बेटी, तुमको आराम करना, दिन भर खाते रहना और रोज शॉपिंग करना पसंद है, लेकिन तुम्हारा ये कंजूस पति तुमको एक फूटी कौड़ी नहीं देता।
हाँ हाँ, ये ये तो सचमुच बहुत बड़े ज्ञानी हैं, सब जानते हैं।
हैं, गधा बाबा नाम है मेरा, लेकिन मैं गधा हूँ नहीं, सब जानता हूँ। आलोक निरंजन। अरे तू हट, जा, बाबा की आरती उतारने की तैयारी कर, जा।
हाँ?
बाबा यहाँ पधारो, बाबा पधारो बाबा। आपका बेटा दिखाई नहीं दे रहा, कहाँ है? बाबा वो वो बहुत बड़ा नालायक है, गया होगा कहीं आवारागर्दी करने। वो नालायक नहीं है, हालात उसको नालायक बना देते हैं। कि, क्या कह रहे हो बाबा? हाँ बच्चा हाँ, उस पर शनि का प्रकोप है। तुम्हारे घर में शनि का वास है, शनि का वास। बाबा कोई उपाय बताओ बाबा। आलोक निरंजन, बच्चा कोई लोहे की जैसी चीज दिखाई पड़ रही है। आलोक निरंजन। बाबा लोहे की तो बहुत सी चीजें होती हैं बाबा। उसमें दो टायर भी लगे हैं, 350 सीसी का इंजन भी लगा है बच्चा। साफ साफ बताओ बाबा। तुम्हारे बेटे ने कोई बाइक की फरमाइश रखी थी बच्चा? हाँ बाबा हाँ, रखी तो थी, पर बाइक तो क्या उसको मैं साइकिल ना दिलवाऊं, वो बड़ा नालायक है बाबा। नालायक वो नहीं, तू है तू, तू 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 तू। बाइक दिलवा उसको, कृपा वहीं रुकी हुई है, नहीं तो तेरा सर्वनाश हो जाएगा, सर्वनाश। आ, हाँ ठीक है बाबा, पर वो पड़ोस वाली से सेटिंग तो हो जाएगी ना बाबा? हाँ सब हो जाएगा। आलोक निरंजन, लेकिन बीबी से बच के।
मैं अब बाबा की आरती उतार कर आशीर्वाद लूँगी।
गधा बाबा पधारे मेरे अगना, पधारे मेरे अगना रे। गधा बाबा तुम आते ही रहना, कभी ना यहाँ से भगना। बोलो गधा बाबा की।
अच्छी अच्छी।
बाबा आपकी दाढ़ी निकल गई, लगा लो बाबा।
हाँ, ये कुछ देखा देखा सा लग रहा है। हमारा बेटा चिंटू जैसा नहीं लग रहा है।
लग तो रहा है। हाँ हाँ, ये तो चिंटू ही है। क, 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 कमीने।
mummy papa वो पीछे देखो कौन आया है। चल मेरे गधे, चल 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 चल।
भाग गया। है, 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 है।